हेलो एब्रीबन, फ्रेंस आज की जो स्पेसल क्लास आप लोगों के लिए है यूटूब पर यहाँ पर मैं आपलों को बताने वाला हूं टाइमेंड बर्क के टाइप्स टाइमेंड बर्क में आप लोगों के लगातार जितने भी प्रकार के कोशन होते हैं तो आईएगा आज की सिसन को हम शुरू बात करते हैं आराउंडेड जो है आपनों के लिए 10 टाइप के कोश्चन आपनों के फर्स्ट वीडियो में लेकर क्या है देखिए का सबसे पहले में आपको छोटी सी बात बताना चाहूंगा कोई भी व्यक्ति किसी भी काम को करना चाहता है यदि वो कम समय में करता है कम साय में कर देता है तो इसका मतलब जो टाइम आप लोंका रहता है आपनों को रहेगा यह था वेसिक फंडा और आपनों कुछ भी नहीं पढ़ना है एक और चीछ पढ़ लेगा टूटल वर्क कुल कार जो रहता है कोई भी काम हम करते हैं तो कितना समय लेते हैं और कितनी चमता उसमें लगी चाहे वो दस लोगों की चमता हो चाहे एक व्यक पढ़ने वाले हैं सौट-सौट वीडियो लेकर के आऊंगा वीडियो पसंद आता है तो लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और फ्रेंट के साथ वीडियो को सेर जरूर करना लगाता है ऐसी वीडियो आपनों के लिए लेकर के आता है फर्स्ट कोशन क्या क आपका 36 दिन और शी काउंटर को करने में ले रहा है 45 दिन ध्यान रखना जो काम है वो तीनों को द्वारा सेम काम किया जा रहा है तो मतलगों का वेनिश्ट वर्ख होगा तो उसका DCM लेना होगा LCM में लेते हैं इसका तो कितना आएगा आपका 180 है नए लेकिंदेख़ींगा LCM लेते हैं अब आप लोगों का यहाँ पर इससे इसThis में divide क्यों दे रहे हैं क्यों यह जो आप लोगों का आया unit में हम इसको मान रहे हैं आप आपसे क्या कहता है एवी सी एक साथ कितने दुनों में काम को पूरा करेंगे वह कितने दुनों में ताइम आपसे पूछ रहा है तो टाइम is equal to क्या रहेगा देखो एक ही फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है टी डवलु यानी टोटल काम is equal to efficiency into time तो आपको time पूछा ग कहता है यह आपलों का पहली टायप का क्ậpोश्चन कंप्लीट होता है एक काम को 30 Uhh पूरा कर सकता है वी 36 दूनिमें वही काम कर सकता हैं जबकि सी 45 में कर सकता है उन्होंने एक साथ काम चुरू नौ दिनों के बाद एक काम छोड़कर चला गया देखिए का एक काम को 30 दिनों में कर रहा है एक किसी काम को 30 दिनों में कर रहा है वी उसी काम को 36 दिनों में कर रहा है और सी वी उसी काम को 45 दिनों में कर रहा है वही काम किया जा रहा है तो कहीना कम तीनों का जो है ओवाइनि एक दिन मैं कितना unit काम करेंगे यह 500 यख़ो आ रहा है ना आप आप लों का दिखेगा यह 30 दिनों मैं कर रहा है तो यह यह इ spite निकल रहा है वो एक दिन का कार है एक दिं का समझे रहे हैं च्ञार में होगे पांच यूनिस्ट काम हुआ ने साateurs काम किया है कि नहीं नो दिन तक किया है तो नो दिन में इतना काम हुआ करते हैं थैनों को नो दिन में इतना काम करते हैं थीन हो js Um एक सो पैटीस यूनिट यह दी उनका हो गया तो कितना काम बचने वाला है वही 45 यूनिट 45 यूनिट जो काम है वह किसको करना है यह तो काम सोड़ करके चला गया अब वी और सी को मिल करके करना है वी और सी एक दिन में कितना यूनिट काम कर रहे हैं 9 यूनिट कर रहे हैं कि एक दिन में यह पांच कराई रहा है यह चार दोनों मिलके करें यह 9 Brittben मिलकर कि फॅ記得 काम को कितने दुनों में करतें गे डिखो बहुत हुआ थे कल का रहा है तो बट इस यहां जाते हैं कि आपको रिमैंनिंग वर के बारे के बारे के बारे पूछा गया तो थोड़ा सा देख कर किस तरी को टच करना है ठीक है यहां पर इस पेसली आपको दिया गया है remaining work कितने दुनों में complete होगा remaining work will be completed how many days तो वाई remaining work आप लोगों का है जो 5 दुनों में complete होने वाला है पूसरणों में अपनों को दिख रहा होगा तो इसमें जो आपनों काivesse तो कर का सकता रहा है पूशन के रहा है कि A किसी कार को 30 दूनों में कर रहा है देख लिए है A किसी कार को 30 दूनों में कर रहा है B 36 दूनों में कर रहा है ठीके वह B 36 दूनों में कर रहा है तब कि C उसी कार को 45 दूनों में कर रहा है और वी एक दिन में कितना यूनिट काम कर रहा है, यहां से हमको दिख रहा होगा, भी 6 और 5, 11 यूनिट काम करते हैं, और 9 दो 9 तक काम किया है, तो 9 दो 9 में कितना काम किया होगा, 99 यूनिट काम कर दिया है, इसने काम कर दिया है, तो कितना काम बचा है, 81 यूनिट, 180 कुल काम यहां पर देख रही है यहां पर इस यहां पर जिस्टम आप लोगों को यहां पर किलियर दिख रहा है तो यह किसके शमता है वी और टीक है ठीक है 9 unit काम वो एक दिन में करते हो बचा हुआ काम 81 है तो 81 unit काम को कितने दुनों में करेंगे तो एक दिन में 9 unit V इसे 45 गुनों में पूरा कर सकता है और C इसे 60 गुनों में कर सकता है AVC ने काम सुरू किया लेकिन C ने काम पूरा होने के 4 दिन पहले काम छोड़ दिया ये काम छोड़ने वाला टाइब है देखेगा बिल्कुल 7-7 situation आप लोगों के लिए नमबर में ने एक से इसलिए रखे हैं जिससे आपको परिशानी ना हो विल्कुल भी चिक है A 36, B 45 और C आप लोगों का 60 गुनों में कर रहा है टोटली तीनों मिलकर के जो करते हैं वो कुल काम आप लोगों का होगा 180 युनिट और ये एक दिन में 5 युनिट काम करेगा ये 4 करेगा ये 3 करेगा और फाइनली जो एक साथ मिलकर के करने वाले हैं ये आप लोगों का 12 युनिट काम करेंगी अब कोश्चन क्या कह रहा है ABC ने काम सुरू करती है लेकिन C ने काम पूरा होने के चार दिन पहले काम छोड़ दिया काम पूरा होने ही वाला था कि चार दिन पहले C जो है काम छोड़ करके चला गया ठीक है वाई C जो है काम छोड़ करके चला गया अब काम छोड़ करके C चला गया चार दिन पहले छोड़ करके गया है तो चार दुनों में इसने कितना काम किया होगा, पहले तो उसी को निकाल लीजिए, तो चार दुनों में इसने 12 यूनिट काम किया होगा, कितना 12 यूनिट, तो 12 यूनिट को घटा दो इसमें, अच्छा अलग अलग तरीके से हम इसको कर सकते हैं, 12 यूनिट को घटाने की कुल अदर फोल के छोड़ा नहीं पर यहां परatiess हो खो गो़िए जोड़त हैं जोड़ा इसलें कि चोड़ा नहीं है हौब विजीं हैं करतें कि चार हम openness को छोड़ा के काम कहा से रही आपने साथ है अब युद्धि इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते वो कैसे वो ऐसे कि जो चार दिन पहले काम उसने छोड़ा है तो चार दिन में इन दूनों ने अलग अलग काम किया होगा चार दिन पहले इसने छोड़ दिया तो अंतिम चार दिन में इन दूनों ने काम किया होगा एक दिन में ये 9 उनिट काम करते हैं तो चार दिन में 36 उनि हैं कि क्या कि चला गया था टब यह दूनों तो काम कर रह थी न ऊचार दिने तुक इन दुनों ने अकले काम किया अकेले काम किया तो 36 लुन सब्ता कंसे epic उनिटогशावЕТ. उन्होंने एक साथ काम शुरू किया, A काम पूरा होने के पांस दिन पहले काम छोड़ दिया, B, A के छोड़ने के दो दिन बाद, इंगलिस में देखिए, V left two days after A had left, में बलाब B ने छोड़ा है, जब A ने छोड़ दिया, A के दो दिन बाद B ने छोड़ा, पांस दिन में करेगा चार, फुल मलाकत के पंदरे यूनिट काम एक दिन में तीनों मिल करके करेगी, ठीक है, अब वो आप से क्या कह रहा है, उन्होंने एक साथ काम सुरू किया, एक काम पूरा होने के पांस दिन पहले चला गया, दोनों ही मैं थार से बता रहा हूँ, पहले एक-एक से सुन ले न, एक काम पूरा होने के पांस दिन पहले चला गया, ए जो है पांस दिन पहले चला गया, लेकिन पांस दिन में कितना काम करता भई, पांस दिन में काम करता 30 यूनिट करता, पहले का मतलब आप लोग लिख लीजिए, पहले का मतलब होता है जोड़ना, यदि काम पूरा होने वाला था इतने दिन पहले चला गया, तो उसको उतने ही दिनों के काम को जोड़ दें, उल्टा जोड़ दें, जोड क्यों दें, क्योंकि वो चला गया हमने उसके लेकिन जान मतलब काम खतम होने कितने दिन पहले छोड़ दिया भी ने तीन दिन पहले समाज रहो बात को तीन दिन पहले छोड़ा है क्योंकि जब ए ने छोड़ा था तब पांच दिन रहे गए थे जब बी ने छोड़ा तब तीन दिन रहे गए थे क्योंकि उसने एक दो दिन बाद काम जो है कुल करना है 15 है एक साथ मिलकर करते हैं 15 तो 15 से करोगे तो फाइनली 15 दिन इसमें आपको लगने वाले हैं पर पर तो आपको समझ में आना चाहिए हम टाइम निकाल रहे हैं कितना दिन लगेगा और टाइम इसकोल डू कितना रहता है टोटल वर्क अपन एफिसेंसी टोटल वर्क है उनका 225 यूनिट उनकी शमता एक दिन में 15 यूनिट काम करने की ठीक है तो फाइनली 15 दिन में हो जाए एक इसी काम को 30 दिनों में बी इसे 45 दिनों में कर सकता है जबकि C इसे 60 दिनों में खतम कर सकता है काम खतम होने के कितने दिन लगेंगे यदि A, B, C एक एक दिन काम करें अल्टरनेट काम कर रहा है ध्यान कि A किसी काम को 30 दुनों में कर रहा है वे किसी काम को 45 दुनों में कर रहा है और C किसी काम को 60 दुनों में कर रहा है तो 30 दिन मतलब एक दिन में जो काम करेगा यहां पर 6 यूनिट काम करेगा यहां पर unit वगरा हर question में ध्यान रखना यहां पर जो काम करने वाला है 4 unit करेगा यहां पर 3 मतलब आपनों का कुल मलाकर 13 unit काम करेगा अब वो आपसे बोल रहा है कि एक एक दिन काम करें मलब पहले दिन A करेगा A करेगा तो 6 unit काम करेगा दूसरी दिन V करेगा 4 unit काम तीसरी दिन C करेगा 3 unit काम मलब तीन दूनों में जो काम होने वाला है इधर 13 का किया है तो इतर भी 13 का करना पड़ेगा मतलब 49 दूनों में काम हो रहा है इदर वाली साइड आप लों कि ल नीट iki है अगले दिन काम करेगा ऑज शई Nu चाहं के च fraud अगले दिन काम करेगा भी और भी करेगा चार यूनिट काम तो काम हो जागा 179 और देव हो जाएंगे 41 अचा 41 दुन में इतना काम हो गया अब अगले दिन करेगा C और काम बचा गुए एक यूनिट काम को इसकी छंपता है 3 मतलब एक दिन में 3 यूनिट काम करने की टाइमिंग तो ऐसी निकालते हैं कुल काम बटे कुल छंपता है एक यूनिट क किसी काम को A और B एक साथ 30 दुनों में V और C 36 दुनों में कर सकते हैं C और A 45 दुनों में कर सकते हैं तो A, B, C एक साथ कितने दुनों में करेंगे सबसे सलल टायत में देखेगा A प्लस V कितने दुनों में कर रहे हैं 30 दुनों में प्लस कितने दुने में करें दमें करेंगें छॉतатьिस दिनों में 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 चे, इंद में चुझी उनिट करेगें ये पांच उनिट करेगा यत चार इनिट खेर और आप लोगों का सोचता है कि ए कि दुनां करेंली कि लग 2 आपने कंदर आ रहा है तो फिर 2 को पूमन निका लेगे ए प्लस B और प्लस C एक दन में कितना काम करेंगे कितना यूट काम करेंगे 15 वेटे दो यूनिट बस हो गया अब आप से कुल काम बही कुल काम में 180 unit कितने दुनाह本ा करेंगे तो टाइम आपको निकालना है days यहाँ पर time लखें या days लखें कुल काम बटे कुल छमता तो इनकी छमता है 15 वटे दू यूनिट करने की एक दिन में 15 वटे दू डबल वटे होता है शंक्या पलट जाती है उपर पहुच गया यह हो जाएगा आप लोगों का 15 से और यहाँ पर हो गया 2 means आप लोगों का time लगने वाला है 24 days 24 दूनों में काम पूरा हो एक जी काम को A और V एक साथ 36 दिनों में 60 और overall उसी तरह की समिश को निकालेंगे तो कितना आ रहा है 180 5 4 & 3 और 20 ओके फाइनली देखोगे तो तीनों के दौरा कितनी की जाएगी a-plus-b-plus-c के दौरा कितनी की जाएगी अब यह भी बताया बटे में दौआ जाएगा तो एक दिन में इस 6 दिनों काम क करेंगे अब हमको तो अकेली-अकेली चाहिए वह अकेली-अकेली क्यों चाहिए चैए वह अकेली-अकेले पूंछ रहा है बाद में कि A आदी शंता से क्योंकि AVC का योग तो 6 दिया है ना और C और A एक दिन में 3 यूनिट काम कर रहे हैं तो फिर V कितना करेगा भई अब आप से क्या कहता है एक साथ काम सुरूं किया एने काम पूरा होने के चार दुन पहले चोड़ना चार दिन पहले चोड़ने के बाद तीन दिन बाद चोड़ दिया इंगलिस में देख लिए थोड़ा सा C left 3 days after A had left मतलब C ने काम छोड़ दिया जब A ने छोड़ा उसकी 3 दिन बाद तो मतलब C ने जब छोड़ा जब A ने छोड़ा था तब तो 4 दिन बचेते लेकिन जब C ने छोड़ा तब तो A की दिन बचा है ना और C एक दिन में कितना काम करेगा दो यूनिट काम करेगा त आड़ देंगे निए 618 और 626 मतलब काम को करने में कुल कितना टाइम लगी का बाई 31 दिन लगेगा चार पूरुस आठ दुनों में करते हैं तीन महिला हैं 16 दौनों में करती हैं 12 लड़के 8 दौनों में खटम कर सकते हैं 3 पूरुस चार महिला हैं 5 लड़कों ने एक साथ क सुरून है लिकिन तीन दनों के पोड़ पुरसों ने काम चुड़ दिया और दो लड़के सामिर हो गए काम कि दिन में समप्ष। चार पुरुस किसी काम को 8 दुनों में कर रहा है। मरें तरह तरहां कर देतेहे चारा जप्ला शॉपन ऐड़ुत कितने महिलाओंती को तानी हो क्रषा है तो कि जात कई आनों सवंफिन सफ़ीनान में काम करेंग гр फोर्लॉरिहैं युनिट के दना चपरालू हो दिए इनकिति युनिट करने दो में पडिल के लön को तो फाइनली जो आपको प्राप्त होने वाला है वो 6 और 8 और 5 means यदि हम इसको जोडने वाले हैं तो 14 और 5 और 19 19 ही होगा क्या थोड़ा सा एक बार हो जोड़ा है 339 होगा है गलती हो रहा है यहांपर यहांपर यहांपका हो जाएगा 22 और 20 से तीन में गुड़ा करोगे तो 66 यूनिट काम हो जोगा है 96 मैसे 66 यूनिट काम हो गया अब कितना बचा हुए थीज़ा है 30 यूनिट काम बचा हुए 30 यूनिट जो काम है वह पुरसों ने तो काम छोड़ दिया अब महिलाएं और बच्चे बच्चे हुए हैं महिलाएं और बच्चे बच्चे हुएं तो चार तो महिलाएं काम कर रहे हैं चार मुमेन काम करेंगी और दो लड़के और आ गए तो मतलब साथ बॉय चार महिलाएं और साथ लड़के चार महिलाएं कितना काम करेंगी चार महिलाएं कितना काम करेंगी चार महिलाएं कि यह है कि पांस दिन तक उनने उने साथ मैं काम काम किया हुए पिर आदमी ने छोड़ा थो दोनों में इस तरीके से काम कुए है एक आदमी एक महला एक लड़का किसी कार को तीन दिन चार दिन और बाराय दिन में कर सकते हैं एक आदमी और एक महला को कितने लड़कों की आवज सकता होगी कि कार एक बटे चार दिन में हो जाए मतलब समय जो है एक चौथाई होना चाहिए फिर लड़के चाहे किरने भी लगा सकते हैं तो यहां से देखना एक आदमी जो है एक दिन कोई काम को तीन दिन में कर सकता है और चार दिन में और एक लड़का जो है बारे दिन में कर सकता है आइनली जो बर्क रहेगा ऑबरॉल बारे यूनिट हम मानके चलते हैं ठीक है वन मेन और वन बुमेन कितने लड़के नमबार ओव बॉइस हमको नहीं पता कितने भी लड़के ले सकते हैं इंटू कितने का करेंगे 1 वट्र चार क्यों किपैंड यहां पर समध किळरा कहीं तो आपका देंखो एक इक तो टूटल वर्ट वर्क आपका और यूनिट्ट यह को Phone की और सकता मोईस को पतारी है वोईस की है एक एक उनिट है तो लोकि नमबर पता नहीं है और बनवाई 4 काम होना है यह 4 इधर चला जाएगा तो यह आपका हो जाएगा कितना वारे गुड़ा चार तो यहां से हम इसको हटा दें है अब इसको करेंगे तो 4 और 37 हो जाएगा 7 प्लस N इसकोल 2 हो जाएगा 12 प्लस N इसकोल 2 जो आपका आने वाला है वो 48 माइनस का 7 मीज़ आपका 41 वोईस आप लोंका नमबर वोईस आ चुका है 41 अलब 41 लड़कों की आवसकता होगी तो काम उसका एक वटे चार दिन में ही हो जाएगा ठीक है ए नौ घंटे प्रती दिन काम करते हुए किसी काम को 6 स चे या 6 बटे साथ लखा हुआ है सोरी शेवटे साथ दुनों में पूरा कर देता है तो यदि काम एक साथ करते हैं तो काम को कितनी दूनों में पूरा करेंगे यदि वह 9 गंटे प्रती दिन काम करें ठंडे दिमाग सिसो चो बिलको लेजी कोश्चन है देखो ये 9 गंटे दिन काम करता है हर दिन 9 गंटे काम करता है और 9 गंटे काम कितनी दूनों तो करता है चेती अठारे तो बीस बटे तीन दिन तो अब जी पूरा का पूरा घंटे में बदल गया हवर में बदल गया क्यों बदल गया क्योंकि 9 गंटे प्र दिन काम करता है यतनी दुनों तो कर तो सब्सक्राइब कर सकता है, कि दिनों में 60 गंटों बात करेंगे में वी जुके लेगे आट गंटे प्रती दिन काम करता है और कितने दिनों तक करता है इसको एड़ करना पड़ेगा ना बारा पंजए साथ बारा चिंग बहादतर और बारा सत्ते चोरासी चोरासी और छे नब्बे नब्बे वटे साथ नब्बे वटे साथ दिन हो गई ये काट ओगे आप लोग तो 90 अवर्स आजाएगा ये जो दिया गया है वो अवर्स में दि किसी काम को कर लेता है 120 गंटे क्या कर लेता है एल्सीम कर लेता है बारे से इसको बाराइट 24 वारत दिशति वृट्विषट चल जाएगा ठीक है यह च्छ यूनिट काम आप और यहां पर इतना ही काम एक यूनिट के अनुसार रहता है यह एक दिन होता तो में इस दिन करते हैं जोड़ोके तो एक दिन में यह पुल मलातर स्मेंट की पर सकते हैं और 1 गंटे में काम करते हैं आप तीन सो साथ युनिट क्ल काम हैं वह एक कंटी में तेरा यूनिट काम करते हैं उनको 9 OUT montag है तो एक दिन में उत्ना काम करने हर दिन नो गंटी काम करना है अ इस तरीके से घटाएंगे को आपका और तो 13-49 और एक वट्टे 13 मलब 3 सही एक वट्टे 13 दुनों में काम जोगा complete हो जाएगा means option number V आप लोंगो correct answer हो जाएगा क्योंभी 3 सही एक वट्टे 13 दुनों में काम complete हो रहा है अगला type क्या केता है आप लोगों उपब A और V एक साथ काम को 12 दूनों में करते हैं B और C उसी काम को 16 दूनों में करते हैं यदि A कारे को 5 दिन करे V कारे को 7 दिन करे C बचे काम को T 13 दिन है वाई V इस तरीके से लिख गया यह भी V नहीं है यह 13 दिन है उपर इंगलिस में क्लियर कर दिया है तेरे दुनों में करें तो ग्याद करें C काम को कितने दुनों में करेंगा देखे A और B काम को 12 दुनों में B और C 16 दुनों में कर रहे हैं यहाँ पर लिखते हैं इसको A और B किसी काम को कितने दुनों में कर रहे हैं A और B आप लोगे का 48 यूनिट वर्क आएगा और यह जो आप लों का होने वाला है 4 यूनिट एंड 3 यूनिट मतलब एक दिन में 7 यूनिट वर्क करने वाले है ठीक है एक डिन करें मतलब 5A वी कारें को 7 दिन करें मतलब 7B साथ दिन काम कर रहा है न 7B और C अपना 13C तेरे दिनों तक काम कर रहा है ठीक है और फाइनली कुल बरक आप लोगों का 48 आप इसको करने के लिए 5A का 5A लिखे रहने दीजिए इसको करूँगे क्या 5B प्लस 2B आपको इस तरीके से तोड़ना है कि इनमे से कॉमन आ सके नियूमेरिकल नमबर आपका कॉमन आ सके इसको कर लेजिए 2C और प्लस 11C इसको आपका आ गया 48 कॉमन ले लेजिए 5 ब्रेकेट आप लोगों का A प्लस B हो जाएगा 2 को कॉमन लोगे तो आप लोगों का B प्लस C हो जाएगा और प्लस आप लोगों का 11C is equal to 48 यह हमने इसलिए कि हमको A प्लस B की छमता दिए गई है कि एक दिन में 4 यूनिट काम करेंगे इसका हम यूज करते हैं तो आपको काफी प्रॉफिट होता है 20 यूनिट यह कर रहे है छै यह यूनिट यह काम कर रहे है फाइनली आपको बच रहा है 48 यहाँ पर अभी लिखना होगा 11C तो 48 और यदि आपका यहां दिखा जाए तो 11C is equal to 48 minus 26 48 minus का कितना आजाएगा 26 यदि इसको आप minus करते हो कितना आएगा 22 तो C is equal to C की चमता आगई 22 बटे 11 मतलब एक दन में दो यूनिट काम करेंगे कुल काम आप लोगों का था 48 यूनिट एक दन में दो काम करेगा तो 48 यूनिट काम को करने में 24 लगने बाले है 24 दिन लगेंगे अगला टाइप आप लोगों से क्या कहता है ऐ और जesap काम को वाराय दिन 15 ज्यादा लेगा तो वि अकेले काम को कितने एक दिन जिनों में करेगा और आपको यहां भी दिया गया कि ठी지는 ड़ौयाता है मतलब आप्टाटट अदिम अलें चीन काम को तीस दिनों करें तरही है तो समयान को यह सम स्क्राइब को एक डिनों-चीनम स्क्राइब साथ यूनिट कामू करने में कितना दिन लगेगा बारे दिन लगेगा पहला वाला ही सैटिसफाई हो गया वह आपसे बोला तो ना कामू करने में बारे दिन लग रहे हैं वी से दस दिन ज्यादा समय ले रहा है ये बिल्कुल ले रहा है बी से दस दिन ज्यादा टाइम ले र का जरूर यूज करना और आप लोगं के लिए contact number दे रहा हूं अनगेडमी यदि आप लोगं को लेना हो तो यह आप लोगं के लिए contact number है आप लोग आसनी से हां पर मुझे call कर सकते हूं इस्पेशल for बाइ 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 बाइ